So hey guys, this is Pratik और इन this video आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं नए टॉपिक पे एक video series, क्योंकि काफ़ी समय से अपना वीडियो नहीं आया था, तो हम नए टॉपिक से एक video series स्टार्ट करने जा रहे हैं गाइस। तो ये video series बेस होगी Data Structure पे, जो एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है सीएस और IT के बच्चों के। तो आज का ये वीडियो एक इंट्रोडक्टरी वीडियो होने वाला है Data Structure पे। So in this video I am going to tell you what is data structure and why it is so important. Start करते हैं। सो, आज का हैशटैग है इट्स लर्न टुगेदर, क्योंकि पढ़ने में जो मज़ा है वो अकेले पढ़ने में कहा। तो Data Structure को कुछ इस तरीके से समझते हैं गाइज कि when you building a home you need certain building blocks, जैसे कि रॉ मटेरियल्स जिसमें ब्रिक्स होते हैं, वुडन प्लैंक्स होते हैं और मेटल रॉड्स होते हैं और etcetera. And the top of that guys, whenever we apply some instructions with that raw material, हमें एक रिजल्ट के रूप में एक बेसिकली होम मिलता है गाइज, एक सेम एज इट इज। इसी तरीके से गाइज जब भी हम we are building a software application we need raw material like a building. तो इसमें रॉ मटेरियल्स क्या होते हैं गाइज? तो इसमें होते हैं data structures like linked list and stacks and etcetera. So guys ये होते हैं Data Structure जो यूज होते हैं as a raw material for building some software application. Data structure को अगर किसी कोड इंस्ट्रक्शन के साथ अप्लाई किया जाए तो रिजल्ट के रूप में हमें सॉफ्टवेयर एप्लीकेशंस मिलते हैं गाइज। Data Structure की डेफिनेशन क्या है guys? So data structure are building a blocks और raw material for any software program. Data structure एक रॉ मटेरियल है गाइज जो एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम को डेवलप करने में हेल्प करता है। सो, उसी तरीके से one cannot become a good programmer without sound understanding of data structure. कोई भी प्रोग्रामर तब तक गुड प्रोग्रामर नहीं बनता जब तक उसे Data Structure की अच्छी नॉलेज ना हो।
सो, यही है, सो यही मेन चीज़ है गाइस Data Structure में। अभी देखते हैं कि कौन सा Data Structure किस प्रॉब्लम पे सही होता है गाइस, क्योंकि कोई भी Data Structure किसी भी प्रॉब्लम पे अप्लाई नहीं कर सकते। जैसे कि अगर हमें इस यहाँ पे अगर देखा जाए तो इस वुडन विंडो को बनाने के लिए कौन सा रॉ मटेरियल लगेगा गाइस? क्या हम ब्रिक्स यूज़ कर सकते हैं क्या? तो गाइस नहीं, अगर हमें ऐसी विंडो बनानी है तो हमें वुडन प्लैंक्स ही चाहिए होंगी। इस कंडीशन में guys bricks are not so good and wooden planks are better solution for this window. तरीके से कोई भी Data Structure किस प्रॉब्लम पे यूज़ होना चाहिए ये हमें पता होना चाहिए। तो चलिए गाइज अभी देखते हैं कुछ ऐसे क्वेश्चंस जो हम जो हमें डेली लाइफ में Data Structure पे आते हैं। तो how someone started to think about data structure in daily life. So इसे एक सिंपल लाइन में देखते हैं गाइज कि data structure is a particular way of organizing the data. तो Data Structure एक हमारे पास कोई भी डेटा है तो उसे किस प्रकार से ऑर्गेनाइज किया जाए या स्टोर किया जाए कि उसको जब यूज़ किया जाए तब उसको बेटर सॉल्यूशन मिले या फिर कम टाइम में उसका सॉल्यूशन आए। तो ये पर्टिकुलर Data Structure कैसे यूज़ किया जाता है ये हमें सीखना होगा। तो Data Structure की ये मेन एक लाइन में डेफिनेशन हो गई guys. Data structure is a particular way of organizing the data. तो अब देखते हैं how how data structure is so important. सवाल का जवाब है गाइज कि Data Structure is important क्योंकि ये काफ़ी वाइडली यूज़ होता है गाइज। काफ़ी यूट्यूबर्स ने इस पे भी ज़्यादा डेटा यूट्यूब पे अपलोड किया है गाइज। और जब भी कंपनी प्लेसमेंट होती है, कंपनी के ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस ये Data Structure पे ही फोकस होते हैं। तो इसीलिए data structure is is so important. So what we are going to cover in this section, इसको हम नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे गाइस। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अवर अल्टीमेट एम। तो अपना एम है कि सिर्फ थियरी पढ़ने से Data Structure नहीं समझेगा। अगर अपने को Data Structure की थियरी ही पढ़नी है तो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा सोर्सेस नेट पे अवेलेबल है गाइस। तो इसलिए हम अपने वीडियो में थियरी का कुछ पार्ट यूज़ करके काफ़ी ज़्यादा अपना फोकस ये प्रैक्टिकल पे होगा गाइस, क्योंकि कि किसी भी कैंपस प्लेसमेंट में अगर अपना इंटरव्यू होता है तो उस पे अप, तो अपने को ये नहीं पूछेंगे कि Data Structure की थियरी बताओ, तो ये ये पूछेंगे कि तुम्हें कौन सा भी Data Structure इम्प्लीमेंट करना आता है या नहीं। तो उस टाइम पे अपने को Practical Knowledge की ज़्यादा ज़रूरत होगी गाइस। सो आज से अपन जो Data Structure पे video series स्टार्ट करने वाले हैं गाइस, तो उसमें हम काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिकल पे फोकस करेंगे। तो अभी देखते हैं कि हम इस सेक्शन में क्या-क्या कवर करेंगे। तो वही टॉपिक आते हैं गाइस जो आप सभी को पता है Data Structure पे। तो क्या-क्या होगा सेक्शन में, तो होगा arrays, linked list, stack, queue, binary tree, binary search tree, heaps, graphs, hashing and etcetera. आप में से कई लोगों ने यह सुना भी होगा और आप में से कई लोगों को यह कुछ आता भी होगा। तो गाइस हम साथ में पढ़ेंगे और साथ में डाउट भी सॉल्व करेंगे ताकि हमें पता चले कि हमें कितना आता है। आपको सिखाते सिखाते मुझे भी अच्छा आने लगेगा, तो इसलिए ये टॉपिक हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करने वाले हैं। हर एक इंडिविजुअल टॉपिक पे एक सेपरेट वीडियो आने वाला है, तो इसलिए ये वीडियो ना कि थियरी पर्पस के लिए है, मोटो ये है कि प्रैक्टिकली हमें आना चाहिए। प्रैक्टिकली हमें इंडिविजुअल या पर्टिकुलर कोई भी अगर Data Structure है तो उसको इम्प्लीमेंट करना आना चाहिए। तो यही था गाइज आज का introductory video. I hope guys आप लोगों को समझा होगा। तो thank you for watching guys and please do subscribe, like, share and comment guys. और बताओ आपको क्या लगता है कि हमें क्या-क्या ऐड करना चाहिए गाइज इस वीडियो की सीरीज़ में। और please stay tune and do subscribe guys, क्योंकि अगर आपने अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाके सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। एंड थैंक यू गाइज, आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।